Hello guys, मेरा नाम मेरा यान, आप सभी का स्वागत है, चटपट टोई टीवी की नई वीडियो में लास्ट टाइम आप लोगों ने ये जिमनी का वीडियो देखा था और आपको ये जिमनी बहुत जादा कमाल की लगी थी और इसका प्राइज भी बहुत जादा कम हो चुका है तो आज की वीडियो में देखते हैं जिमनी के अंदर क्या-क्या में फीचर दियेगे और इसका कलर भी अब कम्प्लिटली चेंज हो चुका है अब यह जिमनी को मैंने white color में खरीदा है पूरी तरीके से modify करवा के यह जिमनी के अंदर सबसे खास चीज है इसका smoke emitter यानि कि इसके अंदर से smoke भी निकलता है जैसे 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 यह जिमनी चलती है तो आज इसकी मैं fight कराऊंगा TRX4 Defender के साथ देखो guys मेरे पास एक बहुती कमाल की bus है इसको बोलते है monster bus चलो guys पड़ावट से पहले करते हैं इसके unboxing देखते हैं इसके अंदर क्या-क्या main feature से और देखते हैं यह कितनी ज़्यादा powerful है चलो और यह completely pro model है यानि कि इसके अंदर इतने सारे modifications की हैं कि हमारे पस जो पुरानी वाली जिमनी है वो इसके सामने fee की नजर आने वाली है यह जिमनी के पीछे हम लोग एक extra trolley भी attach कर सकते हैं वो भी मैं आने वाले दिनों में जरूर से खरीदूँगा तो चलोगा इस फटाफ़ट से box को open करते हैं देखते हैं यह car white color में कितनी तबडी नजर आती है box को यहाँ से मैंने open कर लिया वैसे अगर आप इसको खरीदना चाहते हो तो link मैंने नीच डिस्क्रिप्शन में दे दिया है बैंक बूट का वहाँ से अगर आप चाहे तो इस subscribe नहीं किया तो चैनल को जरूर से subscribe करके bell icon भी जरूर से दबा देना तो इसके अंदर पहले तो यह user manual दी गई है यह user manual जरूर से पढ़ना चाहिए गाइस क्यूंकि इसके अंदर बहुत सारे modifications दिये गए है सारी information instruction manual में दी गई है तो box को यहाँ से open कर लिया है मैंने सबसे उपर मेरे को मिला है इसका remote controller remote एक बार दिखा देता हूँ बाकी इसके अंदर इतने धेर सारे buttons क्यूं है यह आपको मैं थोड़ी देर में बताऊंगा इसके अंदर बहुत सारे चोटे-चोटे switches भी दिये गए है तो remote की quality मेरे को ठीक ठाक लग रही है और इसको हम लोग single hand स इस तरीके से control कर सकते हैं तो इसके साथ एक और छोटा सा box दिया गया है इसको एक बार open करके देखते हैं इसके अंदर क्या क्या है अच्छा तो यह इसका शायद battery block मेरे को लग रहा है तो और यहां पर बहुत सारी चीजें जैसे कुछ cable ties है कुछ stickers है spanner है और एक nut bolt tight करने क के लिए screw driver भी दिया गया है तो यह यहां से निकाल लेता हूं मैं इसकी battery coffee ज्यादा अलग type की दी गई है 6000 mh 7.4 volt पर यह काम करती है बैटरी को यहां से हम लोग direct type c charger से charge भी कर से को रखते हैं साइड में यहां पे cable भी दिया गया बैटरी को charge करने के लिए अब निकालते है हमारी car को उससे पहले यहां पे एक और डिबबा मिला है यह डिबबे के अंदर पता नहीं है क्या है कुछ नहीं है वई सिर्फ खाली डिबबा दे रखा हैं लोगोंने के car को यहां से खोल लेता हूं मैं काफ्य अच्छ तरीगे से car pack होके आई है यहां से भी car को निकालना की यहां मईल्la रीज शऱया दिखाओ है यह तो इंडिकेटर फिर के आपड में मैं में अडिक्टीह क्यों इस बैग सटीकर औरो. पीछ था यहां यहां पर यहां पे लाइटस दिया गया था और लाइटस दिये गए यह तो इन्डिकेटरॉ्टेस भी देख सकत यह पे ला तो स्पाइब यहां पर देख सकते हो, इसके अंदर से धुआ बाहर की तरफ पीछे, यहां पर बैटरी लगाने के लिए एक पैक दिया गया, इन चोटी जी कार में यह लोगों ने सस्पेंशन भी दे रखा है, यहां पर सुजुकी की बैचिंग है, यह इसके हैड लाइट है इसके इंडिकेटर से, फोग लाम्स भी दिये गए और यह काम भी करते हैं प्रॉपर तरीके से, तो आज इसके साथ बहुत भैंकर वाली टेस्टिंग में करूंगा, यह सामने का बोनट इसका ओपन हो जाता है, यहां पर बहुत सारे सरकेट्स वगेरा दिये गए तो अब बैटरी यहां पर किस तरीके से इंसट करना है, मैं आपको दिखा देता हूं देखो इस तरीके से पुश कर देना है और बैटरी यहां पर लॉठ हो जाएगी और अब दिखो कार को ओन करते हैं यहां से, इसको अनो स्विच सामने बोनट के अंदर दिया गया है, यहां पर कार अन हो चुकी है लाइट आने लगी है अब इसको बंद कर देते हैं एक बार इसको रिमोट से भी कर लेते हैं अब मैं ट्रिकर को हलका सा भी प्रेस करूंगा तो यह इस तरीके से स्टार्ट हो जा दिया बिल्कुल एक रियल कार जैसी आवाज इसके अंदर आ रही है और भ के अंदर बहुत सारी चोटी-चोटी स्विचे से अधर यह स्विच को मैं नीचे करता हूं तो इसके अंदर से जो स्मोक निकल रहा था वो बंद भी हम लोग कर सकते हैं और भी बहुत अमेजिंग फीचे से जैसे की इंडिकेटर इस तरीके से इसका काम करता है एडलाइट इसके नई आगाऑ यहां चोटर दिया गए यह बटन द़ाने पे इसके फॉक ट्र copyright यहां में लोग вариант की कर सकते हैं यह पर फीचर्स के मामले में और पिरनी जिमनी कोफी प्रानी जिमनी के मुकाबले में तो कई अभी मेरे पास और भी बहुत सारी कार्स है उनको भी एक बार अन्वाक्स करेंगे उसके बाद इसकी फाइट कराएंगे दूसरी कार्स के साथ देखते हैं यह नहीं मौडिफाइड जिमनी कितनी जादा पावरफुल है को मैंने सिर्फ 2,000 करो चानल को सब्सक्राइब नहीं क्या तो ज़रू सब्सक्राइब करें प्यल इसका रिमोट कंट्रोलर है काफी हवी काफी अच्छी क्वालिटी का रिमोट को रखते हैं साइड में यह है बिग फुट मॉन्स्टर स्कूल बस इसके वील्स देख लो कितने जादा बड़े स इसके दिएग है ग्रिप भी अच्छी खास है मेरे पास एक और बहुत ही शांदार सी कार है इसको बोलते हैं मिनी वर्जिन आफ टोयोटा लैंड क्रूजर आज इसकी भी फाइट कराते हैं जिमनी के साथ और डिफेंडर के साथ आपको बता होगा यह कार बहुत ज़्याद मौन्स्टर बस के साथ कंपारेशन करूं तो मौन्स्टर बस से भी देखो जिमनी बहुत जादा छोटी लग रही है और इससे भी कंपारेशन करके बता देता हूं इससे भी जिमनी थोड़ी सी छोटी मेरे को लग रही है तो चलो कई सभी कराते हैं फटा-फट से फाइट इंडूर में सभी के भीच में देखते हैं कौन जिता है चलो तो सबसे पहले मैं जिमनी को चलाने वाला हूँ उससे पहले इसकी यूजर गाइड दिखा देता हूँ इसके अंदर इतने धेर सारे सेटिंग्स दिये गए कि यार मेरा तो एक बार में दिमाग चकरा गया था तो यहाँ पर यह जो छोटी छोटी स्विचेस है इनके अंदर मैं थोड़े से सेटिंग्स आपको चेंज करके बताने वाला हूँ यह स्विच को अब मैंने नीचे कर दिया है इससे आप इसकी पूरी की पूरी जो लाइट से इसको अन कर सकते हो इस तरीके के इंडिकेटर काम करते है अगर यह कार को मैं रिवस लूँगा तो इसके अंदर जो पार्किंग लाइट है यह भी काम करते है और इसकी दिए संहाँगो देदिया है नोगने तो यह ख़लाता हूं यह फिसको फोर्सट केर में इसको चला रहा हूं तो कंट्रोलिंग में बीलकुल एक रीयल जिमनी जैसी ही दिख रही है भाइस सच मैया-मज़ा आगया मेरेको तो यह कार चला के इसको मैंने थोड़ा सा नाइट में भी चला के देखा है इसकी हेडलाइट चेक करने के लिए सामनी की तरफ देख रहूँगा इसको मैं अंधिरे में चला रहा हूँ तो मैं Traxxas Land Rover Mini Defender को चलाने वाला हूँ इसकी कंट्रूलिंग सच बताऊं तो में को जिमनी से करने के बाद भी देखूँगा इसको कुछ नहीं हुआ क्योंकि यह बहुत ही मजबूत RC कार है अब यह रही हमारी Monster School Bus इसको यहां से ओन कर देते है बिल्कुल एक Monster Car जैसी इसके अंदर आवाज दी गई है अगर यह वाला trigger में प्रेस करता हूँ तो इसके अंदर हम लोग horn भी बजा सकते हैं क्योंकि अक्शुल में यह एक simulation model वाली Monster School Bus है जब मैंने इसको चला के देखा तो और मेरा तो दिमाग चक्रा गया इसका brake देखकर देखूँगा जैसे मैं brake लगा रहा हूँ यह completely 90 degree तक इस तरीके से घूम रही है फिर मैंने इसके साथ climbing भी करयानी की कोशिश की है वो भी high speed में जैसे ही मैं इसको उपर चड़ानी की कोशिश कर रहा था इसके wheels को यहाँ पर बिल्कुल भी grip नहीं मिल पा रही थी क्योंकि इसके wheels pure rubber के नहीं बने flop हो चुकी है पूरी तरीके से क्योंकि इसका weight भी थोड़ा सा जादा है चलो जिन्नी को एक बार उपर चड़ा के देखते हैं यह भी four wheel drive है इसको चड़ाने के बाद यार मेरा तो दिमाग चक्रा गया है इसकी speed देखकर कितनी अराम सी है इतनी उपर चड़ चुकी है वो भी बिना कोई दिक्कत के फिर मेरे को लगा कि Toyota Land Cruiser भी काफी अराम से चड़ जाएगी जब मैंने इसको चड़ाना start किया तो इसके wheels यहाँ पे फिसलने लगे थे यह थोड़ा सा उपर जाने के बाद बहुत ज़ादा फिसल रही थी जैसे मैं इसको उपर लेकी जा रहा था यह वापस से नीची की तरफ आ रही थी फिर मैंने जैसे इसके इंदर full trigger दबाया है यह गार easily उपर की तरफ चड़ गई थी पर guys clearly यहाँ पे winner है जिमनी ने Traxxers Defender को उठा के पटक दिया है साइड में मैंने तो बिल्कुल भी नहीं सूचा थे जिमनी Traxxers Defender को हरा देगी वो भी pushback में यह completely unexpected था फिर मिनी जिमनी से fight करने के लिए इतनी बड़ी साइस की मैं Toyota Land Cruiser लेके आ चुका हूँ जिमनी की performance देखकर मैं completely shock हो चुका हूँ देखोगा इस काफी आराम से इतनी बड़ी Toyota Land Cruiser को भी जिमनी बहुत easily पीचे टेकल रही है यहाँ पे clearly वापस से जिमनी जीच चुकी है दो-दो powerful cars को हराने के बाद जिमनी के उपर बहुत जादा load गिर चुका था मैंने Toyota Land Cruiser को भी चेक करके देखा है क्योंकि यह भी पूरी पाफर लगा कर जिमनी को पीचे ठेकल रही थी पर इसको तो कुछ फरक पड़ा ही नहीं अब fight होगी जिमनी वर्सस मॉन्स्टर बस के बीच में देखते हैं गाई इस इन दोनों में से इस बार कौन जीता है यहाँ पर जैसे ही मैंने दोनों के अंदर फुल ट्रिगर प्रेस किया है क्लियरली आप देख सिकते हो चुटकी बजाते ही जिमनी को अपनी तरफ हैंच के लेके जाए चुकी है क्योंकि इसके अंदर एक पावरफुल मोटर दी गई है वहीं दूसरी तरफ जिमनी का एक विल काम नहीं कर रहा है इस वज़े से इसको यहां पर ट्रैक्शन प्रॉपर तरीके से नहीं मिल रहा है दीफेंडर ने इसको काफी अराम से हरा दी आये यहां पर फिर मैंने ये दूनों कार्स के बीच में इंडोर में रेस भी करा के देखा यहां पर मैं को यह पता चला कि बार-बार डिफेंडर रेस में जीत रही थी क्योंकि जिमनी का एक विल कॉंप्लीटली तूट चुगा था आपे जिमनी पूरी तरीके से कोशिश कर रही थी डिफेंडर को पकड़ने के लिए पर डिफेंडर इससे काफी जादा तेज निकली तो गैसे आप मुझे नीचे कमेंट करके बतो आपको जिमनी अच्छी लगी या फिर ट्रैकसेस डिफेंडर अच्छी लगी चलो भी मैं देने वाला हूँ शाउट आउट पहला नाम है दीपक, शिव, अतुल, आयूश, रवी, हुजेफा, दिलीप, रिदेश, नवीन, मुस्तफा थैंक्यो दोस्तों इतना अच्छे कमेंट करने के लिए कर दोस्तों आपको भी चाहिए शाउट आउट तो इस वीडियो पर कर दीजे लाइक, नीचे कर दीजे कमेंट, बाइबाइ दोस्तों